विश्वकर्मा पूजा 2024 इस साल 16 या 17 कब मनाया जाएगा विश्वकर्मा पूजा, जाने इस दिन का महत्व और शुभ समय। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन से प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। Vishwakarma Puja 2024 इस साल 16 या 17 कब मनाया जाएगा विश्वकर्मा पूजा, जाने इस दिन का महत्व और शुभ समय। Vishwakarma Puja 2024 ये त्यौहार उस तिथि को मनाया जाता है जब सूर्य कन्या राशि में प्रवेश करता है। इस शुभ दिन पर इंजीनियरिंग संस्थान, कारखाना, कार्यशालाएं और श्रमिक समूह श्रमिक समूह भगवान विश्वकर्मा को सम्मानित करने के लिए मशीनों, हथियारों और औजारों की पूजा करने के लिए अनुष्ठान करते हैं। Vishwakarma Puja 2024 विश्वकर्मा पूजा हर साल भाद्रपद के महीने में मनाई जाती है। विश्वकर्मा पूजा हर साल 17 सितंबर को मनाया जाता है। हिंदू पौराणिक कथा के अनुसार भगवान विश्वकर्मा भगवान ब्रह्मा के सातवें पुत्र हैं, जिन्होंने ब्रह्मांड बनाने में भगवान ब्रह्मा की मदद की थी। ऐसा माना जाता है कि दुनिया के निर्माण से पहले कारीगरों और इंजीनियरों का जन्म हुआ था। हिंदू शास्त्र के अनुसार ये त्यौहार उस तिथि को मनाया जाता है जब सूर्य कन्या राशि में प्रवेश करता है। इस शुभ दिन पर इंजीनियरिंग संस्थान, कारखाने, कार्यशालाएं और श्रमिक समूह भगवान विश्वकर्मा को सम्मानित करने के लिए मशीनों, हथियारों और औजारों की पूजा करने के लिए अनुष्ठान करते हैं। विश्वकर्मा पूजा तिथि 2024 इस वर्ष कन्या संक्रांति 16 सितंबर को पड़ रही है, इसीलिए विश्वकर्मा जयंती या विश्वकर्मा पूजा 17 सितंबर से एक दिन पहले यानी 16 सितंबर को मनाई जाएगी। विश्वकर्मा पूजा शुभ मुहूर्त। विश्वकर्मा पूजा शुभ समय सूर्योदय से लेकर ग्यारह बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से बारह बजकर चालीस मिनट तक के दौरान भगवान विश्वकर्मा की पूजा करना भी शुभ माना जाता है। Vishwakarma puja vidhi। विश्वकर्मा पूजा शुरू करने के लिए सबसे पहले भगवान विश्वकर्मा की मूर्ति या तस्वीर पर फूल, चंदन, रोली और अक्षत चढ़ाए, धूप और दीप जलाएं और मिठाई और फल चढ़ाते हुए भगवान का ध्यान करें। इसके बाद आप विश्वकर्मा चालीसा का पाठ कर सकते हैं। परिवार के सदस्यों के बीच प्रसाद वितरित करें और अपने काम में सफलता और समृद्धि के लिए भगवान से प्रार्थना करें। विश्वकर्मा पूजा का महत्व। विश्वकर्मा जयंती पर अनुष्ठान करने और उचित तरीके से भगवान विश्वकर्मा की पूजा करने से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान विश्वकर्मा की पूजा करने से व्यापार में उन्नति और सफलता मिलती है। ऐसा माना जाता है कि तकनीकी क्षेत्रों से जुड़े लोग जो इस दिन अपने औजारों और शस्त्रों के साथ भगवान विश्वकर्मा की पूजा करते हैं, उन्हें पूरे वर्ष अपने औजारों और उपकरणों के साथ सुचारू रूप से काम करने में किसी भी बाधा का सामना नहीं करना पड़ता है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये विश्वकर्मा व्रत वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.